आज हम कुछ अलग बनाने वाले हैं बेक्ट मक्रोनी कीमा केक ये अंडो मक्रोनी सोया ग्रैनूल से बनाया जाता है बिलकुल बेक्ट और जटपट बनने वाला यह स्नैक बहुती स्वादिश्ट और न्यूट्रियन्स से बरपूर होता है मैं ऐसे ज्यादा तर मटन के कीमे से बनाती हूं मटन मिंस कीमा से पर लॉकडाउन के कारण आज मैं ऐसे सोया ग्रैनूल से बना रही हूँ चलिए शुरू करते हैं चलिए इंग्रीडियन्स नोट करते हैं 1 कटोरी सोया ग्रैनूल 1 चुथाई कटोरी मक्रोनी छे अंडे चार मीडियम साइज कटे हुए प्याज डमेटो प्यूरी रख लसन हरी मिर चार दन्या 1 तीस्पून शाजीरा 1 तीस्पून गराम मसाला 1 तीस्पून हल्दी पाउडर 2 तीस्पून दन्या पाउडर 1 तीस्पून रचिली पाउडर 1 तीस्पून काली मिर्च सोया बुर्जी बैना स्टार्ट करते हैं तेल गरम करके उसमें अद्रक और लसन डालिए मैं यहाँ पर मस्टर्ड ओयल यूज़ कर रही हूँ आप चाहे तो इसमें रेगिलर ओयल भी यूज़ कर सकते हैं अब प्याच डालके उसको पकाना है जब तक यह गुलाबी नहीं हो जाता प्याच है प्राउन हो चुका है अब इसमें हम सोया ग्रैनूल्स डालेंगे जो मैंने आदा गंटा गरम दूद में बिगोके रखा था हल्दी एट कीजिए हरी मिर्ची एट कीजिए अब इसको अच्छे से हमें बूनना है अब इसको थोड़ी दे डखके रखिए जब तक की इसका पानी पूरा सूख नहीं जाता 10 मिनिट में वो पानी सूख जाता है अब इसको फिर से खोल के हमें फिर से अच्छे से गुमाना है दीरे दीरे अब इसमें टेमेटो प्यूरी आड करते जाएंगे और बूनते जाएंगे अब इसमें नमक आड करेंगे और कीमे को अच्छा बूनना है अच्छा बूनेंगे तब ही उसका टेस्ट परफिक्ट बैठेगा हमारा कीमाव अच्छे से बून रहा है अब इसमें मैं जो बचा हुआ टमाटर था वो डाल रही हूँ आदा चमच लाल मिर्ज पाउडर शाजीरा आदा चमच दन्या पाउडर दो चमच अब इसको अच्छे से और बूनेंगे जब तक की हमारा कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता इसमें आदा चमच काली मिर्ज पाउडर आट की गरम मसाल आट कर दिया अब इसको फिर से गुमाएंगे हमारा कीमा अल्मोस बुन चिका है तब भी इसको पांच मिन्ट और में बूनूगी और इसको ठंडा करने के लिए गैस बंद करके रख दूँगी यह पूरा कीमा हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है आप देख सकतें कितना अच्छा कलर आ गया अब इसमें हमें दन्या पती मिलानी है फिर अच्छे से गुमा के मैकरोनी एड़ करनी है मैकरोनी एड़ करके फिर भी हमको अच्छे से गुमाना है यहां पर मैने मैकरोनी बॉil कर दी और पानी निकाल दी आ यहां पर मैं छे अंडे यूज कर रहे हूं अब अंडों को एक दूसरे बाउल में हमें फेंट के इसमें आड़ करने है सबको अच्छे से मिलाके फिर हमें बेकिंग डिश में बेक करना है यां फ्राइंग पैन में मैं यहां पर फ्राइंग पैन में ही इसको बेक कर रहे हूं यह 20-25 मिनिट में बेक हो जाता है बिलकुल लो फ्लेम पर डख के रखना है हमें हमारा बेक्ट सोया मकरोनी के टैयार है अब इसको पीसेस में काटके हम सर्व कर सकते हैं आप देख सकते हैं यह अंदर से कितना अच्छा पक चुका है अब इसको आप सर्व कर सकते हैं अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और कोई भी सुजा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए आपके सुजा हमारे लिए महत्वपूर्ण है थैंक यू